Hello friend, Sandhya Academy best study place में आप सभी का स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं मैथ्स मैथ्स में Vector Algebra सदिश बीजगणित, जो कि सभी कंपटीशन एग्जाम के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, स्पेशली व्याख्याता मैथ्स के लिए।
हमारा अगला टॉपिक है दिक् अनुपात और दिक् cosine, direction ratio and direction cosine. Cosine मतलब जो साइन कॉस वाला रहता है ना, वही है, ठीक है। तो दिक् अनुपात, ठीक है, अदिश घटक को क्या बोलते हैं, दिक् अनुपात। जैसे यहाँ ये अदिश घटक है और ये क्या है, सदिश घटक। एक्स वन वाई वन और Z one, X one I cap, Y one J cap या और जेड वन जे कैप, ठीक है। तो ये क्या है, दिक् अनुपात ए बी सी जो एक्स अक्ष के दिशा में लिखा जाता है, या तो हम ऐसे बोल सकते हैं जो आई कैप के साथ लिखा जाता है उसको ए, और जे कैप के साथ लिखा जाता है उसको बी, और के कैप के साथ लिखा जाता है उसको सी कहते हैं, ठीक है। हम इसको ऐसे लिख सकते हैं X equal A sorry A equal X one, B equal Y one और सी इक्वल जेड वन। हम इसके लिए डायग्राम बना लेते हैं। ये हमारा क्या हो जाएगा, एक्स अक्ष, ये हमारा वाई अक्ष और ये हमारा क्या हो जाएगा, जेड अक्ष, बाहर की दिशा में जा रहे हैं, ठीक है। तो हम ये एक पॉइंट लेते हैं, ठीक है। इस पॉइंट को हम यहाँ से मिला लेते हैं, ठीक है। ये हमारा ओ हो जाएगा और ये हमारा पी हो जाएगा और ये एक्स वन वाई वन बिंदु पी की स्थिति निर्देशांक, ठीक है। और जो एक्स अक्ष की दिशा में है, ठीक है, एक्स वन दूरी वो क्या हो जाएगा हमारा आधार, ये हो जाएगा हमारा लंब और ओ से पी तक की जो दूरी है, ठीक है, जो हमने दूरी सूत्र में देखा था कि X one square plus Y one square plus Z one square under root, ये हमारा क्या हो जाएगा, दूरी सूत्र का दूरी सूत्र हो जाएगा, ये हमारा कर्ण हो जाएगा, ठीक है। तो जो एक्स अक्ष की दिशा में चल रहा है उसको हम कौन सा नाम देंगे, अल्फा, और वाई अक्ष की दिशा में जो चल रहा है उसको बीटा, और जेड अक्ष की दिशा में बाहर, ठीक है, इस जैसे सीधे ऐसे, ठीक है, पेन जो है वो ऐसे सीधा, ठीक है। तो इस तरफ की दिशा में जो चल रहा है उसको हम क्या बोलेंगे, गामा, ठीक है। तो इसका एक फॉर्मूला हम लिख सकते हैं, कॉस एक्स इक्वल ये हो जाएगा, कॉस एक्स इक्वल क्या होता है, आधार और अपॉन कर्ण, ठीक है। तो हमारा जो आधार है वो क्या है, एक्स वन है, ठीक, और जो कर्ण है, ठीक, वो हमारा कितना है, under root X one square plus Y one square plus Z one square, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाएगा, कॉस अल्फा का हो जाएगा, सॉरी ये कॉस अल्फा हो जाएगा, ठीक। और उसी तरफ कॉस बीटा जो वाई अक्ष की दिशा में है वो क्या हो जाएगा, वाई वन और X one square plus Y one square plus Z one square under root, ठीक है। वैसे ही गामा जो बाहर की तरफ जा रहा है, ठीक है, जेड अक्ष में जो बाहर की तरफ जा रहा है जेड अक्ष में जो बाहर की तरफ जा रहा है उसके लिए क्या हो जाएगा, जेड वन इक्वल क्या हो जाएगा, X one square plus Y one square plus Z one square, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाएगा, फॉर्मूला, ठीक। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक, जैसे कि एक और एक चीज और देखना है हमें कि L one square plus M one square plus N one square equal क्या होता है, वन होता है। या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, cos, cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma equal क्या होता है, वन। इसको हम क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। जैसे cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma, ठीक है, हमने यहाँ निकाले थे, ठीक है, और यहाँ क्या है, स्क्वायर है, कॉस स्क्वायर है, ठीक, तो हम इसमें क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे, X one square upon X one square plus Y one square plus Z one square, ठीक है। वैसे ही वाई में भी करेंगे, Y one square plus X one square plus Y one square plus Z one square, ठीक है। यहाँ हम अंडर रूट इसलिए नहीं लगा रहे हैं क्योंकि यहाँ स्क्वायर में है, तो ये वाला स्क्वायर और ये वाला कट जाएगा आपस में, ठीक है, कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ अंडर रूट हट जाएगा, ठीक। वैसे ही हम z के लिए भी करेंगे, Z one square upon X one square plus Y one square plus Z one square. हम इसमें क्या करें, इसमें हम पूरा मान रख दिए हैं एक्स वाई और जेड का, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसका, इसका और इसका एलसीएम निकालेंगे तो कितना आएगा, X one square plus Y one square plus Z one square, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसको इससे डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो एक्स वन एक्स वन तो कट जाएगा, ठीक है, और पूरा इन तीनों को हम क्या करेंगे, एड करेंगे, ठीक है। एलसीएम निकालेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे और एड करेंगे तो हमारा क्या आएगा answer, X one square plus Y one square plus Z one square, ठीक है। ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, वन आ जाएगा। ये हमारा क्या हो गया, सॉल्व हो गया, ठीक है। अब हम कॉस एक्स, ठीक, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, यहाँ देखे थे हम X one B equal Y one और सी इक्वल जेड वन, ठीक है। हम इसको ऐसे यहाँ क्या करते हैं, रख के देखते हैं, ठीक है। एक्स वन की जगह क्या लिखेंगे, ए लिखेंगे, एक्स वन की जगह ए और वाई वन स्क्वायर की जगह बी का square plus Z one square की जगह सी वन का स्क्वायर, ये कॉस अल्फा इक्वल ऐसे, ठीक है। वैसे ही इसको और ऐसे लिख सकते हैं ए, ठीक है, अपॉन ओ पी सदिश मान, ठीक है, या ओ पी का परिणाम परिमाप, ठीक। वैसे ही कॉस बीटा को हम ऐसे लिख सकते हैं, बी अपॉन क्या हो जाएगा, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर, ठीक है। ये हमारा बी है, तो इसके जगह वाई वन की जगह क्या लिखेंगे, बी, और एक्स वन की जगह ए, ए का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर की जगह बी का square plus Z one square की जगह सी का स्क्वायर, ये वाला, ठीक है। अब क्या है, इसको ऐसे भी लिखेंगे पी अपॉन ओ पी सदिश परिमाप, ठीक है, और ऐसे लिखेंगे जेड का, ठीक है, कॉस गामा का, ये है कॉस गामा, ठीक है। जेड वन की जगह क्या लिखेंगे, सी वन लिखेंगे, ये सॉरी जेड वन की जगह क्या लिखेंगे, सी लिखेंगे, एक्स वन स्क्वायर की जगह ए का स्क्वायर, वाई वन की जगह B square plus Z one square की जगह सी वन का, ए सॉरी सी का स्क्वायर, ठीक है। ये ऐसे हम यहाँ लिखे हैं ये, ठीक है, इक्वल ये हो जाएगा सी अपॉन ओ पी सदिश परिमाप, ठीक। हम इसको ऐसे डिफाइन करेंगे, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा ओ पी सदिश इक्वल क्या हो जाएगा, under root X one square plus Y one square plus Z one square equal क्या हो जाएगा, ए का वर्ग प्लस बी का वर्ग प्लस सी का वर्ग, एक्स वाई और जेड को हम ऐसे लिखेंगे, ठीक। आगे है स्थिति सदिश एक्स अक्ष के साथ अल्फा कोण बनाते हैं, ठीक है। वैसे ही स्थिति सदिश क्या है, वाई अक्ष के साथ क्या कोण बनाएगी, बीटा, और स्थिति सदिश जेड अक्ष के साथ क्या कोण बनाएगी, गामा, ठीक है, इधर सीधा ऐसे बाहर की तरफ, ठीक है। तो हमारा क्या हो जाएगा, दिक् कोसाइन इक्वल क्या हो जाएगा हमारा, ये हमारा जेड है, ठीक। तो दिक् कोसाइन इक्वल हमारा क्या हो जाएगा, कॉस अल्फा कॉस बीटा और कॉस गामा, ठीक है। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं L M N, L equal क्या हो जाएगा cos alpha, M equal cos beta और एन इक्वल क्या हो जाएगा हमारा कॉस गामा, ठीक है। तो उस फॉर्मूला के बेस में हम एक एग्जाम्पल कर लेते हैं, जैसे आर सदिश equal to I cap minus three J cap plus K cap, ये हमारा क्या है, दिया गया है, ठीक है। तो इसका दिक् अनुपात होगा ए इक्वल दो, बी इक्वल माइनस थ्री और सी इक्वल क्या हो जाएगा वन, ठीक है। तो हम फॉर्मूला लगाते हैं, ठीक है। L equal cos alpha equal क्या हो जाएगा हमारा, A upon under root A square plus B square plus C square, ठीक है। तो ए कितना दिया गया है हमारे पास, दो, ठीक है, और ए का स्क्वायर कितना हो जाएगा, चार, और वैसे ही बी का स्क्वायर कितना हो जाएगा, नौ, और एक का एक हो जाएगा, इक्वल क्या हो जाएगा, दो, और इन तीनों को हम ऐड करेंगे तो अंडर रूट कितना हो जाएगा, चौदह आ जाएगा, ठीक है। वैसे ही एम इक्वल क्या होता है, कॉस बीटा इक्वल क्या हो जाएगा हमारा, B upon under root A का वर्ग प्लस बी का वर्ग प्लस सी का वर्ग equal minus three upon under root चार नौ और एक, ठीक है। इसका ए का स्क्वायर मतलब चार और तीन का स्क्वायर नौ और एक का स्क्वायर एक, ठीक है, इक्वल माइनस थ्री, और इन दो इन तीनों को ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, चौदह आएगा, ठीक है। वैसे ही क्या हो जाएगा, एन इक्वल कॉस गामा, ठीक, तो सी अपॉन क्या हो जाएगा, under root A square plus B square plus C square equal one upon under root चार प्लस नौ प्लस एक, इन तीनों को हम ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, चौदह आ जाएगा, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सदिश ए सदिश, ठीक है, ए सदिश equal I cap plus J cap minus two K cap के दिक् अनुपात लिखिए, ठीक है। इसकी सहायता से दिक् कोसाइन ज्ञात करना है, ठीक। तो दिक् अनुपात क्या दिया गया है, ए इक्वल एक, बी इक्वल एक और सी इक्वल माइनस दो, ठीक है। और हमारा क्या है, दिक् कोसाइन एल इक्वल, ये हमारा क्या है, फॉर्मूला है, ठीक। ये यहाँ से यहाँ तक ये हमारा क्या हो जाएगा, फॉर्मूला हो जाएगा, ठीक है, दिक् कोसाइन का। तो एल इक्वल क्या हो जाएगा, A upon under root A square plus B square plus C square, ठीक है। इक्वल ए इक्वल क्या दिया गया है, एक, और ए स्क्वायर क्या हो जाएगा, एक का स्क्वायर, बी स्क्वायर क्या हो जाएगा, एक का स्क्वायर और प्लस सी स्क्वायर क्या हो जाएगा हमारा, चार, ठीक है। अब एक बटे कितना हो जाएगा, अंडर रूट छः, इन तीनों को हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे तो वैसे ही same M equal B upon A का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर, ठीक है, इक्वल वन अपॉन क्या हो जाएगा, अंडर रूट सिक्स, ठीक है। इसका और इसका इसका क्या है, आधार सेम है तो सेम आएगा, ठीक। वैसे ही सी है तो सी कितना गया है, माइनस टू, तो ये माइनस टू अपॉन ये हो जाएगा अंडर रूट, ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा।
हमारा अगला टॉपिक है दो बिंदुओं को मिलाने वाला सदिश, ठीक है। दो बिंदुओं को मिलाने वाला सदिश, इसके लिए हम एक डायग्राम बना लेते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाएगा, एस एक्स अक्ष, ये हमारा क्या हो जाएगा वाई अक्ष, और ये हमारा क्या हो जाएगा जेड अक्ष। ये क्या है, ओ, ठीक। तो हम एक पॉइंट यहाँ ले लेते हैं और एक पॉइंट यहाँ ले लेते हैं, ठीक है। इसको, इसको और इसको मिला ले, मिला लेते हैं। ये क्या है, पी पॉइंट, ये क्यू पॉइंट और ये ओ पॉइंट, ठीक है। ये पी है, इसकी क्या है निर्देशांक क्या है, एक्स वन वाई वन और जेड वन, ठीक है। क्यू का एक्स टू वाई टू और जेड टू, ठीक। ये यहाँ से यहाँ तक की जो दिशा है, ठीक है, ये हमारा क्या हो जाएगा ओपी दिशा, सॉरी ओपी सदिश, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक के क्या हो जाएगा पी क्यू सदिश, और यहाँ से यहाँ तक के क्या हो जाएगा ओ क्यू सदिश, ठीक है। तो क्या बोला है, दो बिंदुओं को मिलाने वाला सदिश, ठीक, ये हो गया। तो इसका एक फॉर्मूला है सदिशों के योग का त्रिभुज नियम, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाएगा ओपी सदिश प्लस ओपी सदिश यहाँ से जा रहा है यहाँ तक, उसके बाद यहाँ, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा ओपी सदिश प्लस पी क्यू सदिश इक्वल क्या हो जाएगा, ये हमारा ओ क्यू सदिश, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, पी क्यू इधर आ जाएगा, ठीक है, उसको हम रखेंगे यहीं पास, ठीक है। पी क्यू को इसको हम उस साइड ले जाएंगे, पक्षांतर करेंगे तो ये हमारा ओ क्यू क्या ओ क्यू ही रहेगा, माइनस ये ओ पी इधर आ जाएगा तो ये क्या हो जाएगा माइनस में, इधर क्या था प्लस में था, ठीक है। तो पी क्यू है, ठीक, पी क्यू, और इसमें हम क्या करेंगे मान रखेंगे ओ क्यू कितना दिया गया हमारा निर्देशांक कितना है ओ क्यू का, ये है ओ से क्यू तक का X two I cap plus Y two J cap और जेड टू के कैप, ये हुआ, ठीक, माइनस उसके बाद क्या करेंगे ओ पी सदिश, ठीक है, ओ पी सदिश का निर्देशांक कितना है ये यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, ओ पी सदिश का निर्देशांक X one I cap plus Y two J cap plus Z one K cap, ये हो गया, ठीक है। तो अब हम इसको सॉल्व करेंगे ये, ठीक, इसको ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा X one I cap minus Y one J cap और ये हो जाएगा minus Z one K cap, ठीक है। पी क्यू इक्वल, तो पी क्यू सदिश इक्वल क्या हो जाएगा हमारा एक्स टू और minus X one I cap plus Y two minus Y one J cap
और जेड टू माइनस ये हमारा जेड वन, ये के कैप के कैप ये, ठीक है। तो ये पी क्यू सदिश हो गया। अब ओ पी सदिश जब हम करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये वाला सामने आ जाएगा, ये वाला पीछे चला जाएगा। तो एक्स वन और ये माइनस और एक्स टू, ठीक है, I cap plus Y one minus Y two J cap plus Z one minus Z two K cap, ये हमारा क्या हो जाएगा, ये फॉर्मूला है, ठीक, पी क्यू का। तो इस बेस में हम एक क्या करते हैं, एक्सरसाइज का उदाहरण कर लेते हैं, ठीक है, सॉरी उदाहरण कर लेते हैं, ठीक। बिंदुओं P इक्वल कितना दिया गया है, दो तीन जीरो, एवं Q कितना दिया गया है, माइनस वन माइनस टू और माइनस चार, ठीक है, को मिलाने वाला एवं P से Q की तरफ दिष्ट सदिश क्या करना है, ज्ञात करना है, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, फॉर्मूला है, ठीक। पी क्यू सदिश इक्वल ओ पी सदिश माइनस ओ सॉरी ओ क्यू सदिश माइनस ओ पी सदिश, ठीक है। तो ओ क्यू कितना दिया गया है हमें, ये Q minus I cap minus two J cap और माइनस फोर के कैप, ठीक है, माइनस ओ पी कितना दिया गया है, two I cap plus three J cap plus zero K cap, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे तो ये माइनस पूरा मल्टीप्लाई हो जाएगा इससे, तो minus I cap minus two J cap minus four K cap minus two I cap और ये हो जाएगा माइनस थ्री जे कैप और माइनस जीरो के कैप, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये वाला और ये वाला ऐड हो जाएगा तो माइनस थ्री आई कैप, ठीक है, और minus two I sorry minus two J cap और माइनस थ्री जे कैप, ये हमारा क्या हो जाएगा minus five J cap minus four K cap और माइनस जीरो के कैप, ठीक है। इन दोनों का माइनस माइनस क्या हो जाएगा, ये जुड़ेगा लेकिन माइनस का चिन्ह लगेगा, ठीक है, तो फोर के कैप ये हमारा हो जाएगा, ठीक। तो हम पी क्यू इक्वल कितना हो जाएगा, ये माइनस वन और ये क्या हो जाएगा माइनस टू, ठीक है। ये हम फॉर्मूला में मान रखेंगे ये वाला पी क्यू सदिश इक्वल क्या हो जाएगा हमारा X two minus X one I cap plus Y two minus Y one J cap plus Z two minus Z one K cap, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाएगा, ये फॉर्मूला हो जाएगा, ठीक है। X two minus X one I cap plus Y two minus Y one J cap plus Z two minus Z one K cap, ठीक है। अब इस फार्मूला में हम इसका मान रखेंगे जो सॉल्व किए थे, ठीक।
ये हमारा क्या हो जाएगा, एक्स टू, ठीक, एक्स टू कितना है, माइनस वन, ठीक है, तो माइनस वन, ये माइनस का माइनस, और एक्स वन कितना है, टू, ठीक है, ये पी और क्यू इतना दिया गया है तो आई कैप प्लस ये हो जाएगा वाई टू कितना है, माइनस टू और माइनस, और वाई वन कितना गया है, तीन, ठीक है, ये हो जाएगा J cap plus Z two कितना गया है, माइनस फोर, और जेड वन कितना दिया गया है, जीरो है, ठीक है, तो हम क्या लिखे, minus four minus zero K cap, ठीक। अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये हमारा minus three I cap minus five J cap और माइनस फोर के कैप, ये हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है। वैसे ही हम O P A sorry Q P सदिश निकाल लेते हैं। क्यू पी सदिश का फॉर्मूला है X one minus X two I cap plus Y one minus Y two J cap plus Z one minus Z two K cap, ठीक है। तो एक्स वन कितना है हमारे पास, ये दो, ठीक है, उसके बाद माइनस एक्स टू कितना दिया गया है, minus one I cap plus Y one कितना है, थ्री, और ये माइनस और वाई टू कितना दिया गया है, माइनस टू जे कैप, ठीक है, प्लस जेड वन कितना है हमारे पास, जीरो माइनस, और ये क्या हो जाएगा, माइनस फोर, तो माइनस माइनस का प्लस और ये फोर, ठीक है, के कैप। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये हमारा क्या आ जाएगा, थ्री आई कैप, ये हो जाएगा माइनस माइनस का plus five J cap plus ये हमारा क्या आ जाएगा, फोर के कैप, ये हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। अगला टॉपिक है हमारा खंड सूत्र सेक्शन फॉर्मूला, ठीक है। इसके लिए हम क्या करेंगे, डायग्राम बना लेते हैं, ठीक। ये हमारा क्या हो गया, एक्स एक्स अक्ष, ये हमारा क्या हो गया, वाई अक्ष, और ये क्या हो गया हमारा जेड अक्ष, ठीक है। तो हम एक पॉइंट लेते हैं, ये एक पॉइंट और ये दूसरा पॉइंट, ये हमारा क्या हो जाएगा, पी और क्यू, ठीक है। ये एक पॉइंट और ले लेते हैं आर, जो कि पी और क्यू को क्या कर रहा है, डिवाइड कर रहे हैं, इसको नाम दे देते हैं एम वन और क्या नाम देते हैं एम टू, ठीक है। अब इसकी जो स्थिति निर्देशांक वो यहाँ से यहाँ तक क्या हो जाएगा, पी क्यू सदिश, ए सॉरी ओ पी सदिश, और आर की स्थिति निर्देशांक, आर की स्थिति सदिश क्या हो जाएगा, ओ आर सदिश, ठीक है। वैसे ही क्योंकि स्थिति सदिश क्या हो जाएगा, ओ क्यू सदिश, ठीक है। तो हमें क्या निकालना है, इसका अंतः विभाजन, ठीक। तो अंतः विभाजन निकालने के लिए हमें अंतः विभाजन में क्या करेंगे हम, आर, ठीक है, ओ आर निकालना है, ठीक। तो ओ आर सदिश इक्वल क्या होता है, एम वन, ठीक है, ओ क्यू एम वन क्या हो जाएगा, ओ क्यू सदिश प्लस एम टू हमारा क्या हो जाएगा, ओ पी सदिश, ठीक है, अपॉन क्या हो जाएगा, M one plus M two, ठीक। ये हमारा क्या हो जाएगा, अंतः विभाजन का फॉर्मूला आ जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, बाह्य विभाजन भी, ठीक है, देख लीजिए बाह्य विभाजन भी, ये हमारा क्या हो जाएगा, ये एक रेखा है, ठीक है, ये इसको नाम दे देते हैं पी और क्यू और आर, ठीक है। अब जो यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है पी से आर तक, वो हमारा क्या हो जाएगा, एम वन हो जाएगा, और क्यू से आर तक की जो डिस्टेंस है वो हमारा क्या हो जाएगा, एम टू हो जाएगा, ठीक है। तो अंतः विभाजन और बाह्य विभाजन का जो फॉर्मूला है वो सेम है, खाली इसमें क्या है, अंतः विभाजन में प्लस करना है और इसमें क्या करना है, माइनस करना है, ठीक है। तो दोनों का फॉर्मूला क्या है, सेम है, ठीक। हम क्वेश्चन कर लेते हैं, इससे ज्यादा अच्छा समझ में आएगा, ठीक है। दो सदिश, ठीक, क्या बोला है, सॉरी, दो बिंदु P और Q लीजिए जिनके स्थिति सदिश ओपी सदिश इक्वल थ्री ए सदिश माइनस टू बी सदिश और ओ क्यू इक्वल ए सदिश प्लस बी सदिश है, ठीक है। एक ऐसे बिंदु आर का क्या है, स्थिति सदिश ज्ञात करना है जो P एवं Q को मिलाने वाली रेखा को दो अनुपात एक के अनुपात में अंतः एवं बाह्य विभाजन करता है, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाएगा, क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन है, ठीक। अब इसका क्या बोला है, अंतः विभाजन, ठीक। तो ओ आर सदिश इक्वल क्या हो जाएगा, अंतः विभाजन का ये फॉर्मूला है, ठीक। तो इसमें क्या बोला है, ये वाला, ठीक, थ्री ए और ओ क्यू, ठीक है, फॉर्मूला है। एम वन ओ क्यू सदिश कितना दिया गया है हमारे पास, ए सदिश प्लस बी सदिश, ठीक है, प्लस एम टू कितना दिया गया है, ओ पी सदिश कितना है हमारे पास, three A minus two A A sorry two B सदिश, ठीक है। और क्या है, पी एवं क्यू को मिलाने वाली रेखा कौन सा है, दो अनुपात एक, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एम वन दो है और एम टू कितना है, एक है, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, टू ए, ठीक, मल्टीप्लाई करेंगे, टू ए सदिश प्लस टू बी सदिश प्लस थ्री ए सदिश माइनस थ्री बी सदिश, ठीक है। अब ये प्लस माइनस कैंसिल हो जाएगा आपस में और इन दोनों को ऐड करेंगे तो थ्री आएगा। तो क्या करेंगे, इसको और इसको हम ऐड कर देंगे तो फाइव ए सदिश अपॉन थ्री, ये हमारा क्या हो जाएगा, अंतः विभाजन आ जाएगा, ठीक है। अब सेम ऐसे ही बाह्य विभाजन करेंगे, ठीक है। तो ओ आर सदिश इक्वल एम ओ क्यू सदिश minus M two O P सदिश, ठीक है। तो upon M one minus M two, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा, ओ क्यू दिया गया है हमारे पास ए सदिश प्लस बी सदिश, ठीक है। तो एम कितना है दो, सॉरी एम वन कितना है दो और एम टू कितना है एक है, ठीक है, दो अनुपात एक। तो, तो ओ क्यू सदिश क्या है, ए सदिश प्लस बी सदिश और ओ पी सदिश कितना है थ्री ए सदिश माइनस टू बी सदिश। तो हम यहाँ मान रख देते हैं इसका अपॉन टू माइनस वन, ठीक। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, टू ए सदिश प्लस टू बी सदिश माइनस थ्री ए सदिश प्लस ए माइनस माइनस का प्लस और ये हमारा क्या हो जाएगा टू बी सदिश, ठीक है। तो ये हमारा क्या आ जाएगा टू ए सदिश माइनस थ्री ए सदिश, इसको हम क्या करेंगे माइनस करेंगे तो ये हमारा क्या आ जाएगा थ्री ए सदिश प्लस इसको और इसको हम ऐड कर देंगे तो ये हमारा क्या आ जाएगा फोर ए सदिश, ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर आ जाएगा। आज के क्लास में बस इतना ही। मैं आशा करती हूँ कि आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और यदि आपको किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट कीजिए, हम उस टॉपिक पर वीडियो आपको प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you friends.